Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे Question no. 4। तो यहाँ पर दो मेथड हैं और दोनों मेथड, मेथड से जो है हमारा आंसर सेम आएगा। तो आपको बताते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे दोनों मेथड से। ओके, तो मेथड नंबर 1 इधर सॉल्व करेंगे और मेथड नंबर 2 जो है इधर। तो यहाँ पर जो है मेथड नंबर 1 में सबसे पहले बोला है क्या, the cost price of 10 articles is equal to the selling price of 9 articles, find the profit percent. तो बोला है कि 10 आर्टिकल्स का जो सीपी है वह इक्वल है सेलिंग प्राइस ऑफ मतलब एसपी ऑफ 9 आर्टिकल्स। तो जो दिया हुआ है वो लिख लेंगे। तो गिवन है कि CP, CP of 10 articles, 10 articles is equal to SP of, SP of 9 articles. ठीक है, यहाँ पर ये दिया हुआ है और यहाँ भी सेम चीज हम दूसरे मेथड में भी लिख देंगे क्योंकि ये दोनों कॉमन है। ठीक है, तो यहाँ भी लिख देंगे CP of 10 articles is equal to SP of 9 articles. अब इसके बाद जो है दोनों मेथड्स में अलग-अलग वेरी हो जाएगा कुछ। यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर एक आर्टिकल का प्राइस यदि हम 1 रुपीज मान लें तो दोनों का सीपी और एसपी निकल जाएगा। मतलब मैं कहना चाहता हूं कि देखिए सीपी ऑफ 10 आर्टिकल्स जो है इक्वल है एसपी ऑफ 9 आर्टिकल्स। यदि हम क्या करें कि एक आर्टिकल का, एक आर्टिकल का हम प्राइस मान लें 1 रुपीज से, यहीं पर मान लें हम कि let, let the cost price of, let the cost of one article, one article be 1 rupees. मान लीजिए एक रुपया है, 1 रुपीज है एक आर्टिकल का प्राइस, तो सीपी ऑफ 10 आर्टिकल्स क्या हो जाएगा, 10 रुपीज हो जाएगा, है कि नहीं। और एसपी ऑफ 9 आर्टिकल्स कितना हो जाएगा, 9 रुपीज हो जाएगा। बस हमें करना क्या है कि दोनों का एलसीएम लेकर के जो सेम माने कि सेम नंबर ऑफ आर्टिकल्स का एसपी और सीपी निकालना पड़ेगा, that's it. तो यहाँ पे आपको निकल जाएगा कि सीपी ऑफ, यहाँ पर मतलब लिख लेंगे, देखिए कैसे निकालेंगे हम सिंपल तरीके से। यहाँ पर सीपी ऑफ 10 आर्टिकल्स दिया हुआ है तो लिख लेंगे यहाँ पर सीपी ऑफ, सो यहाँ पर so CP of 10 articles, 10 articles is equal to 10 rupees, क्योंकि 10 आर्टिकल्स का जो कॉस्ट प्राइस है वो क्या है, 10 है, 10 रुपीज हो जाएगा। अब एसपी निकालना है आर्टिकल का, 9 आर्टिकल्स का, तो हमें लिख लेंगे कि SP of 9 articles is also equal to, देखिए यहाँ पर एसपी ऑफ नाइन आर्टिकल्स निकालेंगे तो ये जो यहाँ पर दिया हुआ है कि एसपी ऑफ नाइन आर्टिकल्स क्या है, सीपी ऑफ टेन आर्टिकल्स के बराबर है, मतलब कि टेन रुपीज़ के बराबर ये भी होगा, तो इतना बराबर भी टेन रुपीज़ हो जाएगा। क्लियर? देखिए क्योंकि हमने मान लिया है वन आर्टिकल का एक रुपीज़ कॉस्ट प्राइस, तो cost price of ten articles कितना हो जाएगा, टेन रुपीज़ हो जाएगा। और एसपी ऑफ नाइन आर्टिकल्स जो है इक्वल है इसके, इसके बराबर है, मतलब सीपी ऑफ टेन आर्टिकल्स के बराबर है, तो जो सीपी ऑफ टेन आर्टिकल्स का जो प्राइस होगा उतना ही तो बराबर होगा एसपी ऑफ नाइन आर्टिकल्स का। इसके अनुसार जो यहाँ पर दिया हुआ है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, इसके अनुसार ये होगा। अब यहाँ पे करना क्या है कि दोनों को इक्वल करना पड़ेगा, तो सीपी ऑफ टेन आर्टिकल्स निकल गया टेन रुपीज़, तो यहाँ पर आप जो है एक आर्टिकल का प्राइस निकाल सकते हो। It implies CP of one article equal to क्या हो जाएगा, टेन से डिवाइड कर देंगे तो मतलब कि वन रुपीज आ जाएगा। जो मतलब यहाँ पे माने थे आप ना वही तो होगा, कॉस्ट प्राइस ही माना है हम यहाँ पे, तो एक आर्टिकल कितना आ जाएगा, वन रुपीज आ जाएगा। और यहाँ से क्या निकलेगा, it implies SP of one article, SP of one article निकालेंगे यहाँ पर तो मिलेगा आपको टेन अपान नाइन, क्योंकि यहाँ डिवाइड करना पड़ेगा टेन अपान नाइन, ठीक है, तो ये मिल जाएगा टेन अपान नाइन रुपीज़। तो हमने निकाल लिया कि यहाँ पर CP of one article is to one rupees and SP of one article is to ten upon nine rupees, मतलब सेम नंबर ऑफ आर्टिकल्स का सीपी और एसपी निकालना होता है। That is the main concept. तो आपने यहाँ पर निकाल लिया, तो ये एक तरीका है। तो यहाँ से अब सीपी एसपी निकल गया, तो अब जो है गेन परसेंट निकालना है आपको, Profit percent निकालना है, तो यहाँ से सो हो जाएगा क्या, so profit percent is equal to, यहाँ फॉर्मूला लग जाएगा profit percent is equal to हो जाएगा एसपी में से क्या करते हैं, सीपी माइनस करते हैं, जो Profit आता है उसमें डिवाइड कर देते हैं सीपी से और इसी पूरे पूरे फ्रैक्शन में मल्टीप्लाई कर देते हैं हंड्रेड से, ये होता है Profit percent. तो Profit ये निकलेगा ऊपर, एसपी क्या है टेन अपान नाइन है, माइनस करना है CP, CP means one, CP क्या है यहाँ पर वन है, मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड। यहाँ सॉल्व करेंगे तो नाइन वन नाइन और टेन में से माइनस करेंगे तो वन अपान नाइन मिलेगा। मतलब कहने का मतलब यहाँ मैंने कैसे किया, यहाँ पर एलसीएम ले लिया इन दोनों का, अपान वन करके एलसीएम ले लिया। यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो नाइन आएगा, नाइन वन जा नाइन और वन कैरी ओवर तो यहाँ टेन हो जाएगा, माइनस वन से डिवाइड करेंगे नाइन में तो नाइन वन जा नाइन, यहाँ हो जाएगा नाइन, और होल अपान वन तो है ही, तो वन को छोड़ दीजिए, ऐसे रहने दीजिए, इंटू क्या हो जाएगा हंड्रेड। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये डिवाइड करेंगे तो मिलेगा one upon nine multiplied by hundred. इसका मतलब कि टेन हंड्रेड में डिवाइड करना है नाइन से, तो नाइन से डिवाइड करेंगे तो नाइन वन जा नाइन, एक बचा नाइन वन जा नाइन, वन अपान नाइन, तो eleven whole one upon nine percent. ये आपका आ गया Profit percent कितना, इतना, इस मेथड से। अब यहाँ पर सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर हमने माना था क्या, अभी कुछ माना नहीं है। अब इसके बाद यहाँ पर मानना क्या है, तो यहाँ पर कर लेंगे लेट, ये जो हम यहाँ पर दिया हुआ है, जो हमने यहाँ पर क्वेश्चन में दिया हुआ है CP of CP of ten articles equal to जो दिया हुआ है S P of nine articles, इसी को मान लेंगे कि ये दोनों जो हैं इक्वल हैं एक्स रुपीज़ के, ठीक है, एक्स रुपीज़ के। इट इम्प्लाइज हम या तो ये इसके बराबर होगा या ये इसके बराबर होगा, है कि नहीं? दोनों को अलग अलग जो है इक्वेट कर सकते हैं क्योंकि तीनों बराबर हो गए यहाँ पे ना। हमने ये मान लिया है, लेट क्या माना है, CP of ten articles equal to SP of ten nine articles equal to x rupees, दोनों बराबर हैं तो अब मान लीजिए कि दोनों का जो प्राइस है वो कितना है, एक्स रुपीज़ है। तो हम यदि पहले वाले को, फर्स्ट वाले को और थर्ड वाले को यदि इक्वल करेंगे तो हमें एक रिलेशन मिल जाएगा, तो मिलेगा CP of ten articles equal to मिल जाएगा एक्स रुपीज़। तो यहाँ से आप निकाल सकते हो सीपी ऑफ वन आर्टिकल क्या हो जाएगा, टेन से डिवाइड करना पड़ेगा तो एक्स अपान टेन रुपीज़ मिल जाएगा, राइट। अब जो है हम क्या करेंगे, सेकेंड को और थर्ड को इक्वेट करेंगे, तो आल्सो यहाँ मिलेगा SP of nine articles, nine articles is equal to मिलेगा एक्स रुपीज़, क्योंकि दोनों का आपने माना है इक्वल है यहाँ पर, है कि नहीं। SP of nine article, nine articles क्या है, एक्स रुपीज़ है। अब यहाँ से निकाल लेंगे SP of one article, SP of one article क्या मिलेगा, नाइन से डिवाइड कर देंगे, यहाँ पर लगा रहे हैं हम क्या, यूनिटरी मेथड, ठीक है। सबका वन यूनिट निकाल लिया, अब यहाँ पे सीपी ऑफ वन आर्टिकल निकल गया और एसपी ऑफ वन आर्टिकल निकल गया। अब यहाँ पर इन दोनों का यूज करके जो है हम निकाल सकते हैं profit percent. So profit percent is equal to, profit percent is equal to होता है क्या, Profit मतलब कि S P minus C P, यही Profit होता है, अपान इसमें डिवाइड कर देते हैं सीपी से और इस पूरे में मल्टीप्लाई कर देते हैं हंड्रेड से। तो एसपी कितना है, एसपी ऑफ वन आर्टिकल। देखिए हमेशा जो है एसपी और सीपी जब यूज करेंगे तो हमेशा सेम नंबर ऑफ आर्टिकल्स का एसपी और सीपी यूज करते हैं। तो यहाँ पर देखिए वन, वन आर्टिकल का सीपी यहाँ पर है और वन आर्टिकल का एसपी यहाँ पर है, यही यूज करेंगे आप। मतलब कि एसपी क्या है, एक्स अपान नाइन है, माइनस कर देंगे एक्स अपान टेन से, होल अपान डिवाइड कर देंगे किससे, CP of one article x upon ten से डिवाइड कर देंगे और इस पूरे को मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो मिलेगा आपको नाइन्टी, नाइन से डिवाइड करेंगे टेन मिलेगा, टेन इंटू एक्स हो जाएगा, माइनस टेन से डिवाइड करेंगे नाइन मिलेगा, nine into x nine x हो जाएगा, होल अपान यहाँ पर एक्स है ही अपान टेन भी है, इंटू हो जाएगा हंड्रेड। देखिए यहाँ पर जो यहाँ पे होता है ना, ये इस ये जो टेन है और नाइन्टी है, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जीरो और जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और कुछ नहीं कटे पाएगा, ठीक है। अब देखिए ऊपर वाला सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए ten x minus nine x कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा केवल, माने कि वन एक्स हो जाएगा, वन एक्स अपन ये दोनों मल्टीप्लाई कर देते हैं तो नाइन एक्स हो जाएगा यहाँ पे, इंटू हंड्रेड तो रहेगा ही। अब देखिए एक्स एक्स कैंसिल हो गया, ये मिल जाएगा वही चीज़ हंड्रेड अपान नाइन परसेंट, मतलब इसी को डिवाइड करेंगे तो मिलेगा eleven whole one upon nine percent. तो दोनों तरीके से क्या हुआ कि दोनों सेम नंबर ऑफ परसेंटेज निकल गया यहाँ पर। तो यही आपका आंसर है eleven whole one upon nine percent. Thank you so much for watching, bye.